हेलो, नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन के बारे में। This relation is between India and Maldives. ठीक है, एक बड़ी अपडेट है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट हुई है from Maldives to India. Moosa Zameer, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, he is Maldivian foreign minister. दोस्तों, लास्ट नवंबर मोहम्मद मुइजू साहब की सरकार maldives में आती है, पावर में आती है, और तब से भारत और maldives के रिलेशंस काफी ज्यादा खराब हो गए। तो आप देखिए, नवंबर 2023 से आज तक पहली बार ऐसा हुआ कि एक बहुत बड़ा डेलीगेशन या फिर एक फर्स्ट हाई लेवल विजिट हुई है फ्रॉम maldives टू इंडिया। इस चीज पर हमारे external affairs minister S Jaishankar साहब ने यह बताया है कि उनके और जमीर के बीच में एक्सटेंसिव डिस्कशंस हुई है। डियर फ्रेंड्स, बहुत ही क्विकली मैप को देख लेते हैं, वेयर एक्चुअली is Maldives. तो as you can see on your screen, ये हमारा हमारा देश Bharat, right, this is Sri Lanka here, ये हमारे खूबसूरत लक्षद्वीप के आइलैंड्स है और उसके नीचे ये आइलैंड नेशन है जिसका नाम है maldives. वैसे maldives हमारा पड़ोसी देश है, तो इसके साथ जुड़ी हुई बहुत सारी डिटेल्स आप भी जानते हैं, कहां पर लोकेटेड हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट लाइंस या फिर चैनल्स maldives के आइलैंड्स के बीच में से पास होती है। तो उन सारी छोटी डिटेल्स में आज हम नहीं जा रहे हैं, we are going to focus on diplomatic details. Now dear friends, President Muizzu, जिनको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक चीज इनके बारे में मैं बताना चाहता हूं, एंड that is कि वो एंटी इंडिया हैं, राइट। इनकी सरकार एंटी इंडिया सरकार है। अब मुइज्जू की सरकार जो थी उससे पहले किसकी सरकार थी? सोली साहब की सरकार थी, प्रेसिडेंट सोली। और वो जो सरकार थी that was a pro India सरकार। तो इंडिया और maldives के रिलेशंस काफी अच्छे चल रहे थे सोली सरकार के बीच, मींस जब उनकी सरकार चल रही थी, क्योंकि उनसे पहले जो सरकार थी that was again anti India. तो पहले एंटी इंडिया सरकार, उसके बाद प्रो इंडिया सरकार आती है और फिर से एक बार वहां पर एंटी इंडिया सरकार आ गई। और ये जो मुइज्जू साहब है, उन्होंने एक डेडलाइन रखी थी, भारत को डेडलाइन दी थी टेंथ मई 2024 की। आज मैं जब आपसे बात कर रहा हूं तो today is Akshaya Tritiya. First of all God bless you all on this very auspicious day of Akshaya Tritiya. तो ये जो टेंथ मई 2024 की डेडलाइन रखी थी, उसमें यह कहा था कि भारत के लगभग 80 जितने मिलिट्री पर्सोनेल maldives में डिप्लॉयड थे, तो भारत को अल्टीमेटम दिया मुइज्जू सरकार ने कि आप सारे के सारे अपने जो मिलिट्री पर्सोनेल हैं उनको विड्रॉ कर लीजिए। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो विजिट हुई है, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर भारत आए हैं, तो ये डेडलाइन के एक दिन पहले आए हैं। दिस इटसेल्फ इंडिकेट्स कि अब होपफुली चीजें इंडिया और maldives के बीच में इंप्रूव हो सकती हैं। रही बात यह इंडियन मिलिट्री पर्सोनेल की, तो हमने वहां पर इनको क्यों डिप्लॉय किया था? क्योंकि दोस्तों भारत ने maldives को दो हेलीकॉप्टर्स दिए हैं और एक डोनियर एयरक्राफ्ट दिया है। तो ये ऑपरेट करने के लिए लगभग 80 जितने पर्सोनेल वहां पर थे। और इसके अलावा कुछ दूसरे रीजंस हैं कि ये जो दो हेलीकॉप्टर्स हैं, एक एयरक्राफ्ट है, तो इसका इस्तेमाल maldives की जो आर्मी है या फिर वहां की जो मिलिट्री है, तो उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए, इसके साथ साथ कॉम्बैट और रिकोनाइसेंस मिशन के लिए, फिर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए इनका इस्तेमाल होता है ये सारे एयरक्राफ्ट्स का।
और इसी के साथ साथ श्रीलंका, maldives और भारत जो है वो मिलकर इस क्षेत्र में जो इलिसिट ट्रैफिकिंग होती है, पायरेसी, इलीगल फिशिंग, तो ये सारी चीजें जो है, ये कॉमन थ्रेट्स जो हैं, इनको काउंटर करने के लिए भी हमारे इंडियन मिलिट्री के पर्सनल वहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते आए हैं। अब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने यह कहा है, कंफर्म किया है इस बात को कि हमारे पर्सनल जो है उनको हमने वापस बुला लिया है और उनको हमने रिप्लेस किया है by competent Indian technical personnel. तो ये लोग जो हैं ये आर्मी नेवी एयरफोर्स से नहीं है, ये टेक्निकल पर्सनल हैं जो अब ये एयरक्राफ्ट्स और इन सारी चीजों को वहाँ पर ऑपरेट करेंगे। ठीक है, तो यह इसके साथ जुड़ी हुई भी latest update. Now dear friends, ये विजिट जो है ये अपने आप में इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि maldives और इंडिया के रिलेशंस काफी ज्यादा खराब हो गए बिकॉज ऑफ एंटी इंडिया सरकार। तो ऐसे में पहली बार इतने लंबे समय के बाद आप कैलकुलेट कर लीजिए कि नवंबर 23 में नई सरकार बनी और तब से लेकर आज तक एक भी इंपॉर्टेंट विजिट नहीं हुई थी। तो ये विजिट हुई, this is a first signal from Maldives के अब maldives जो है वो भारत के साथ टेंशन जो है इसको ईज करना चाहता है, इसको सॉर्ट आउट करना चाहता है। क्योंकि जब मुइज्जू साहब प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने भारत को नहीं लेकिन सबसे पहले चाइना को चूज किया, राइट। वो चाइना की यात्रा पर गए, वहाँ पर जाकर उन्होंने एंटी इंडिया स्टेटमेंट्स भी दिए थे और उनकी आइडियोलॉजी है that is pure pro China. Problem यह नहीं है कि he is pro China, problem यह है कि he is anti India. This is the biggest issue कि आपको चाइना के साथ अच्छे रिलेशंस रखना है। भारत ऐसा नहीं कहेगा कि आप सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ अच्छे रिलेशंस रखिए, ऐसा आप किसी भी छोटे से छोटे देश को भी नहीं कह सकते। हमारे और भूटान के बीच में जो रिलेशन है वो अपने आप में एक बहुत ही अलग रिलेशन है, isn't it? भूटान को भी हम कभी ऐसा फोर्स नहीं करेंगे कि आप चाइना के साथ बातचीत मत कीजिए, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। हर एक देश की सॉवरेनिटी है, स्वतंत्रता है और ये म्यूचुअल रिस्पेक्ट से सारे देश एक दूसरे के साथ काम करते हैं। लेकिन फिर अगर आप एंटी इंडिया एक्टिविटीज करेंगे तो फिर डेफिनेटली जो देश है वो नाराज होगा, कोई भी देश नाराज होगा। अब रही बात हमारे देश भारत की दोस्तों, तो जयशंकर साहब और ज़मीर साहब के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, जो शब्द यूज किया है दैट इज एक्सटेंसिव डिस्कशंस, और ये डिस्कशंस जो है ये बायलैटरल रिलेशंस और रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज पर हुई है। रीजनल सिक्योरिटी इश्यू में सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज है दैट इज चाइना, कि चाइना की नेवल शिप्स जो हैं वो maldives आने लगे, तो ये सारी चीजों को लेकर भारत जो है वो बहुत ही चिंतित है, कंसर्न्ड है। भारत क्या means it's like a crossing a Lakshman Rekha. Bharat कहेगा कि भाई ये चीजें आप यहाँ पर मत करिए। श्रीलंका ऐसी चीजें कर रहा था, भारत ने अब बता दिया है और श्रीलंका ने ये सारी चीजें जो है वो चाइना के साथ बंद कर दी है। इसी के साथ हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने यह भी कहा है कि रिलेशनशिप जो है ये म्यूचुअल इंटरेस्ट और रेसिप्रोकल सेंसिटिविटी, रेसिप्रोकल यानी कि हम आपकी और आप हमारी सेंसिटिविटी को समझें, क्योंकि हम क्लोज और प्रॉक्सिमेट नेबर्स हैं। नेबर्स को एक दूसरे के बारे में सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है। डिप्लोमेसी में कहा जाता है कि you can change everything but you can not change your neighbour. Discussions जो है दोस्तों वो बड़े-बड़े पिलर्स के बारे में हुई, development partnership, ongoing capacity building के प्रोजेक्ट्स, ट्रेनिंग इनिशिएटिव्स एक्सेट्रा। इसके साथ भारत ने यह भी कहा कि भारत के जो रिलेशन maldives के साथ है उसका एक इंपॉर्टेंट पिलर है भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी। नाम से ही पता चल जाता है कि इसमें भारत जो है सबसे पहली प्रायोरिटी अगर किसी देश को देगा तो उस देश को देगा जो भारत का पड़ोसी देश है। नंबर टू, सागर। सागर इनिशिएटिव या फिर सागर विजन जो है that is security and growth for all in the region. ये Indian Ocean रीजियन जो है यहां पर जो देश हैं तो इनके साथ इनके साथ ये सागर इनिशिएटिव भारत ने लॉन्च किया है कि सिक्योरिटी भी हो और सारे देशों का ग्रोथ हो। इस चीज को लेकर भारत एक बहुत ही बड़े और इंपॉर्टेंट विजन को लेकर चल रहा है। तो इसमें जितनी मदद हो सकती है, जहां पर कोऑपरेशन हो सकता है, वो सारी चीजें भारत एक लंबे समय से करता आया है और इसका बेनिफिट maldives को भी काफी ज्यादा मिला है। तो ये दो बड़े पिलर्स जो है वो हमने स्पेसिफिकली डिस्कशंस में हाईलाइट भी किया है। इसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट पॉइंट जो बताया है that is कि भारत जो है वो जब maldives को डेवलपमेंट असिस्टेंस प्रोवाइड करने की बात आती है तो भारत भारत एक की प्रोवाइडर है, ये बात मेंशन की है। इसके साथ जो वहां पर अलग अलग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं और ये सारे प्रोजेक्ट्स जो infrastructure, social initiative, medical evacuation, health facilities, इन सारी चीजों की वजह से क्या हुआ है, जो maldives के लोग हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो काफी इंप्रूव हुई है। इस चीज को भी भारत ने हाईलाइट किया है। It's like you know एक ऐसा दोस्त है आपका या फिर पड़ोसी है जो चीजें भूल गया है और आज वो आपके घर चाय पीने के लिए आया है, तो आप बहुत ही स्मार्टली चीजों को याद दिला रहे हैं। आप उनको याद दिला रहे हैं कि देखिए जो एक अलग रीजन में या फिर एक अलग जो स्ट्रीट है वहां पर रहने वाला एक बड़ा बंगलो है वहां पर, और उस बंगलो का मालिक जो है वो यहां पर आकर आपको कहता है कि आप हमारे पर पत्थर डालिए, हमारे साथ रिलेशन बंद कर दीजिए, तो आप उनकी मत सुनिए। ये देखिए कि हमने आपके लिए क्या क्या किया है। तो ना एक बहुत स्मार्ट तरीके से भारत ये सारी चीजें डिस्कस कर रहा है। नंबर थ्री, कि जब भी जरूरत पड़ी है तो बहुत ही फेवरेबल टर्म्स में, ऐसा नहीं है कि हमने आप पर कर्ज डाल दिया, नहीं, आपको पैसे जो है वो बहुत ही फेवरेबल टर्म्स में हमने फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया है। इसके साथ जब भी कोई इश्यू आ जाता है, कोई ऐसा ओकेजन होता है, डिजास्टर एक्सेट्रा, तो पहला रिस्पॉन्डर कौन बनता है? हमारा देश भारत। ये भी चीज बताइए। और इसी के साथ साथ हमने ये भी कहा है कि सिक्योरिटी और वेलबींग के लिए हमने हमेशा आपकी मदद की है, कैपेसिटी बिल्डिंग, ट्रेनिंग, ये सारी चीजों में हम हमेशा आपके साथ खड़े हुए हैं। इसी के साथ जयशंकर साहब ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताई है and I would like to quote him here. उन्होंने कहा है, the world today is passing through a volatile and uncertain period. Covid, फिर नेचुरल डिजास्टर्स, इकोनॉमिक डिफिकल्टीज, और ये जो अनसर्टेनिटी या फिर वॉलेटिलिटी वाला जो आज का जमाना है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज है तो that is close partnership with neighbours. अगर ये चीज है आपकी, एक पड़ोसी देश, एक क्षेत्र के जो देश हैं वो एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी तरीके से रहते हैं, क्लोज पार्टनरशिप में रहते हैं, तो ये वॉलेटिलिटी में एक दूसरे की हम मदद कर सकते हैं, एक दूसरे के काम आ सकते हैं। इसके साथ उन्होंने ये भी बताया है कि 2024-25 के लिए एक दोनों देशों के बीच में एक बायलैटरल मैकेनिज्म है। तो इसमें जो एसेंशियल कमोडिटीज है जैसे कि eggs, potatoes, onions, sugar, rice, wheat flour, pulses, river sand, stone aggregates, ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें जो हैं वो भारत हर साल maldives को प्रोवाइड करता है, right. It's a sort of business, right. तो इस समय हमने जो कोटा है एक्सपोर्ट का उसको बहुत बढ़ा दिया है। 1981 में दोनों देशों के बीच में ऐसा एग्रीमेंट हुआ था और तब से लेकर आज तक की सबसे बड़ी क्वांटिटी जो है वो maldives को भेजी गई है। और इस चीज को लेकर जो ज़मीर साहब है उन्होंने भारत को थैंक यू भी कहा है और कहा है कि आपका ये जो जेस्चर है जिसमें आपने कोटास जो है उसको फिर से रिन्यू किया है, तो इसको लेकर उन्होंने भारत को अप्रिशिएट किया है। So dear friends, as you can see के लास्ट ईयर रिलेशंस काफी खराब हो गए थे। जब भी इस विषय पर मैंने कोई वीडियो बनाया, डिस्कशन की, तो मैंने देखा है कई बार स्टूडेंट्स जो है वो कमेंट में maldives के खिलाफ बहुत सारी गलत चीजें लिखते हैं। देखिए, if you are watching the video just as a user, बस ऐसा ही देख रहे हैं, then as well it's not good. लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो, तो आपको डिप्लोमेसी के शेड्स को यहां पर समझना है। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि आज रिलेशन खराब है तो कल कैसे इसको इंप्रूव किए जा सकते हैं। जस्ट इमेजिन कि अगर आप ही इंडियन फॉरेन सर्विस के ऑफिसर हैं और आपको पता चले कि वहां की सरकार भारत का विरोध कर रही है, तो क्या आप उनको फोन करके गालियां देंगे? ऑफ कोर्स नहीं। What you will do is you will find ways. आपको अब एक दिमाग में चेस खेलनी है, आपको स्ट्रेटेजिकली सोचना है कि कैसे कौन-कौन सी चीजें ऐसी करेंगे जिससे भारत के इंटरेस्ट जो हैं उसको भी हम बरकरार रखें, उसको भी प्रोटेक्ट करें और इसके साथ maldives को अपनी तरफ खींचे। यही तो चैलेंज है। सो यही सारे चैलेंजेस को समझना है। तो एस जयशंकर साहब जब ज़मीर साहब को मिलते हैं तो क्या वो उनके साथ ऐसे मिसबिहेव करते हैं? ऑफ कोर्स नहीं। टॉक्स वेरी काइंडली, क्योंकि डिप्लोमेसी में कोई परमानेंट फ्रेंड नहीं होता है, कोई परमानेंट दुश्मन नहीं होता। इस चीज को हमेशा याद रखेगा। That's everything from my side, dear friends. Thank you very much for your love and support. जाने से पहले I would like to inform all of you, खास करके नए स्टूडेंट्स हैं अगर आप, तो do check out my course Limitless Leadership. It is available on Study Glows website. इसी के साथ do check out my YouTube channel Curiously Education. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.